हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GAUR CLASSES पर। तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें Sequence एंड Series का हम आगे बेसिक कंसेप्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि Sequence Series क्या होता है, क्या Sequence का मतलब होता है, क्या Series का मतलब होता है। और एक्सरसाइज जिसमें हम 6.1 भी पिछले वीडियो में कंप्लीट कर चुके थे, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आई बटन में मैं लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसको देख लीजिए और समझ लीजिए। आज की जो क्लास है उसमें हम बात करने वाले हैं Arithmetic Progression के बारे में कि Arithmetic Progression क्या होता है। ये अब ये चीज़ आप कहोगे सर ये तो हमने पहले से पढ़ी हुई है। हाँ बिल्कुल आप लोगों ने पढ़ी हुई है टेंथ क्लास में, अच्छी बात है, आप लोगों को याद है। आ, लेकिन उससे आगे थोड़ा सा और उसको एडवांस हम लेके चलेंगे, कुछ और चीज़ें आपको आ, बताएंगे, कुछ और चीज़ें डिस्कस करेंगे कि Arithmetic Progression के अंदर और क्या-क्या होता है। जैसे Arithmetic Progression की अगर हम बात करें, उसकी डेफिनेशन आप लोगों को ऑलरेडी पता होगी। भाई कोई भी ऐसा Sequence फाइनाइट हो चाहे इनफाइनाइट हो, is called an arithmetic progression if the if and only if the difference of any term from its preceding term is constant. ठीक है, जो uh, दो टर्म के बीच का जो डिफरेंस हम निकालते हैं वो कांस्टेंट रहता है। कांस्टेंट मतलब थ्रू आउट सेम रहता है, पूरी Series के अंदर सेम रहता है। जैसे अगर हम बात करें कि अगर हम कोई एक Sequence लिखना चाह रहे हैं, हमने एक Sequence लिखा, मान लो मैंने यहाँ पर लिखा Sequence 3, ठीक है, प्लस थ्री प्लस फाइव, फाइव सेवन, ठीक है, ये एक Series मैंने यहाँ पर लिख दी। आप Series में लिख रहे हो या Sequence में लिख रहे हो वो डजेंट मैटर, ठीक है। अब उसके बाद 9, तो यहाँ पर अगर हम d निकालेंगे तो कहीं से भी आप d निकालोगे इसका तो d इसका 2 आएगा। अगर मैं इन दोनों से d निकालूंगा तो भी 2 आएगा, इन दोनों से d निकालूंगा तो भी 2 आएगा। तो ये जो d होता है, इस d को हम क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस बोलते हैं। और इस d के अगर मैं फार्मूले के हिसाब से बात करूं, हमें d ये तो पता है कि भाई किसी भी टर्म में से उससे पीछे वाली टर्म माइनस कर दो तो d निकल जाता है। लेकिन अगर मैं फार्मूला के हिसाब से बात करूं तो d का फार्मूला क्या बनेगा, a k minus a k minus one. यानी जो टर्म आप यहाँ पर ले रहे हो, अगर मैं k की वैल्यू मान लो 7 ले रहा हूँ तो यहाँ पर क्या होगा, उससे पिछली टर्म सेवन माइनस वन, तो यहाँ पर आ गया ए सिक्स। तो किसी भी टर्म में से जब आप उससे पीछे वाली टर्म माइनस करते हो, difference of any term from its preceding term, उससे पीछे वाली टर्म माइनस करते हो तो आपके पास d आता है। तो अगर हम एक कॉमन फार्मूला की बात करें कि d होता क्या है, d आप कैसे निकाल सकते हो, इन जनरल आप d कैसे लिख सकते हो। आप ये तो नहीं कहोगे कि d equals to A two minus A one, ये जनरल फार्मूला नहीं है। हाँ निकाल सकते हो आप d, लेकिन जब जनरल, जनरल फार्मूला की बात आती है तो हम इस तरह से लिख सकते हैं d equals to A K minus A K minus one. अब जो जनरल टर्म आती है, ये फार्मूला भी आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि जनरल टर्म क्या होती है। जनरल टर्म मतलब इसको हम ए एन से रिप्रेजेंट करते हैं, A plus N minus one D, ठीक है। ये जनरल फार्मूला होता है, इससे आप कोई सी भी टर्म निकाल सकते हो। आपको बस ए और डी पता होना चाहिए। एन की जगह आप अगर आप टर्म निकालना चाहते हो 100, तो एन की जगह आपको 100 पुट करना है और आपको Sequence की 100 टर्म पता चल जाएगी। उसके बाद हमने और ऑलरेडी, अ, क्या पढ़ा हुआ है टेंथ क्लास के अंदर, ये जब जनरल टर्मुला, जनरल फार्मूला की हम बात करते हैं तो इसमें जो टर्म निकाली जाती है वो स्टार्टिंग से निकालते हैं कि पहली टर्म है, दूसरी टर्म है, तीसरी टर्म है, वो हम स्टार्टिंग की बात करते हैं, ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है। लेकिन अगर Sequence में आपको बोल दिया जाए कि भाई पीछे से बताओ, ठीक है, अगर आप पीछे से बताने लगे तो उसके लिए आप ये वाले फार्मूले से भी बता सकते हो, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, तो फार्मूला दूसरा यूज़ करते हैं। ये फार्मूला होता है ए, ए की जगह यहाँ पर हो जाएगा L minus N minus one D. L का मतलब यहाँ पर लास्ट टर्म है, तो ए की जगह देखो यही फार्मूला है, फार्मूला यही है, बस हमने क्या करा Sequence को उल्टा कर दिया। हमने यहाँ पर जैसे अगर मैं इसकी बात करूँ, अगर हम यहाँ पर पीछे से टर्म निकालेंगे तो पहले हम ये वाली टर्म लिखेंगे, तो लास्ट टर्म आ गई। अब Sequence अगर ऐसे आप कर रहे हो तो डी टू है, लेकिन जब आप Sequence उल्टा लोगे तो उल्टा लेने का मतलब क्या होगा, इस टर्म में से आपको ये वाली टर्म माइनस करनी है, तो सेवन माइनस नाइन यानी माइनस टू आएगा। तो डी का जो साइन है वो चेंज हो जाएगा, जो डी पहले माइनस आना था वो प्लस हो जाएगा, या जो प्लस आना था वो माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर डी की जगह जो वो माइनस साइन आ रहा है ना, उसको हमने यहाँ पर ले लिया, तो ये जो प्लस साइन है ये माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा, जो फर्स्ट टर्म है वो लास्ट में कन्वर्ट हो जाएगी, बाकी सब कुछ आपको वैसा का वैसा ही रखना है, क्योंकि एन का मतलब तो आपको टर्म पूछेगा ही, जो टर्म पूछेगा वो आपको यहाँ पर फिल कर देनी है कि एन की जगह टू थ्री फोर फाइव जो भी होगा, और डी का जो नेगेटिव साइन था माइनस डी आना था वो माइनस हमने यहाँ पर लगा दिया ब्रैकेट से पहले। तो इस तरह से इसी फार्मूले से ही आप ये वाला फार्मूला बना भी सकते हो और याद भी रख सकते हो, खाली ये नहीं कि रट्टा मार लिया आपने, ठीक है। इसी फार्मूले से ये वाला फार्मूला हमारा जनरेट हो गया। उसके बाद आता है कि जब आप सम निकालते हो, जैसे ये Sequence है, यहाँ पर तुमने चार टर्म निकाल के छोड़ दिया, अगर Sequence के अंदर टर्म हो हंड्रेड, टर्म हो थाउजेंड, तो उसका सम निकालने के लिए क्या करेंगे, अब उन सारी टर्म्स को अगर आप प्लस करने बैठोगे तो सुबह से शाम हो जाएगी, आपका सम प्लस नहीं होगा अगर Sequence बहुत लंबा होगा। तो हम क्या करेंगे, उसके लिए हमने एक फार्मूला ऑलरेडी पढ़ा हुआ है टेंथ क्लास में, N by two two A plus में एन माइनस वन डी। इसी फार्मूले को एक दूसरे फॉर्म में ऐसे लिख दिया जाता है N by two A plus A N. A N का मतलब आप यहाँ पर लास्ट टर्म भी लिख सकते हो, फार्मूले में कई जगह आपको ऐसे भी लिखा मिल सकता है ये N by two A plus L. तो चाहे आप ये वाला फार्मूला लगा रहे हो चाहे आप ये वाला फार्मूला लगा रहे हो, दोनों चीज़ें सेम हैं। तो ये सारा कुछ जो अभी इस स्लाइड पर हमने यहाँ पर पढ़ा है, ये सारा कुछ आपने ऑलरेडी टेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है। जस्ट मैंने आपको सिर्फ यहाँ पर रिवाइज कराया है कि क्या-क्या आपने पढ़ा हुआ है, ठीक है। अब उससे आगे की हम बात करते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जो आपको एपी में पता रहेंगी तो आप उनको याद कर सकते हैं ईजिली, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक। उसके बाद हम प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं कि भाई एपी में डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस अगर होंगी तो आप किस तरीके से उनको यूज़ करेंगे, ठीक है। सबसे पहली जो कंडीशन है उसमें कहता है if the sum of n term of an AP is denoted by S N. आपको वही एस एन, कोई आपको एस एन दे दिया, अब एस एन देने के बाद आपसे पूछता है कि कॉमन डिफरेंस क्या है। तो कॉमन डिफरेंस निकालने का तरीका क्या होता है, कॉमन डिफरेंस का फार्मूला हमने पढ़ा कि भाई किसी भी टर्म में से उसे पीछे वाली टर्म माइनस करनी है। तो एक तरीका तो वो हो गया जब हमें टर्म्स पता होंगी, लेकिन इसने कहा कि भाई एस एन दिया हुआ है आपको, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस एस एन की हेल्प से पहले आपको सारी टर्म्स निकालनी पड़ेंगी, या फिर, या फिर आप ये वाला फार्मूला और डायरेक्ट याद करेंगे कि जो डी होता है, डी निकालने के लिए आपको क्या करना है, S two minus two times of S one.
कि आपको एस टू निकाल लेना और एस टू में से two times of S one minus कर देना है, तो वो आपका डी निकल जाएगा, यानी कॉमन डिफरेंस निकल जाएगा। ठीक है, तो ये पहला फार्मूला है जो नया फार्मूला आप लोगों के लिए है, इसको आप याद कर लेंगे ताकि आपको डी निकालने में अगर एस एन दिया होता, कई बार आपको एस एन इस तरह से दे रखा होगा, S N equals to N square plus में टू एन, तो भाई इसका आपसे डी पूछ लिया। अब आपको क्या करना पड़ेगा, या तो आप वन टू थ्री पुट करके आप पहले एस एन ए एन निकालो, अब या फिर ए एन निकालने के बाद फिर आप डी निकालो, या फिर आप डायरेक्ट ये वाला फार्मूला अप्लाई करो और यहाँ से आपका डी निकल जाएगा। उसके बाद हम बात करें कि भाई कहता है कि तीन नंबर्स जो हैं वो ए बी सी, अगर वो ए पी में है तो two B equals to A plus C. ये कहता है कि तीन नंबर ए पी में है, ए बी और सी। अगर ए पी के अंदर तीन नंबर होते हैं तो उन तीन नंबरों का मतलब क्या हुआ कि अगर आप डी कहीं से भी निकालो तो वो डी उनका सेम ही रहेगा। तो मैं अगर यहाँ से डी निकालूँ तो बी माइनस ए, ये डी आ गया, और अगर मैं डी यहाँ से निकालूँ सी माइनस बी तो भी डी आ गया। तो यहाँ से भी डी निकलेगा, यहाँ से भी डी निकलेगा, सेम ही आएगा। इस माइनस बी को जब मैं इधर शिफ्ट करूँगा तो ये प्लस टू बी बन जाएगा, और इस ए को उधर शिफ्ट करूँगा तो ए प्लस सी आ जाएगा। तो इस तरह से आपकी ये वाली प्रॉपर्टी बनती है, two B equals to A plus C. तो अगर आपको तीन टर्म्स दे रखी होंगी कभी भी एपी के अंदर, तो जो बीच वाली टर्म है उसका डबल फर्स्ट और लास्ट के सम के बराबर होता है। ठीक है, उसके बाद ये प्रॉपर्टी बड़ी इंपॉर्टेंट है, थर्ड प्रॉपर्टी। इसमें आपको कई बार क्या होगा, क्वेश्चन के अंदर आपको तीन टर्म, चार टर्म, पांच टर्म इस तरह से टर्म्स दे रखी होंगी और आपसे एपी पूछी जाएगी या ए पूछा जाएगा, डी पूछा जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको ये पैटर्न फॉलो करना है। अगर ये कहता है कि भाई आपको तीन नंबर्स दिए हुए हैं, ठीक है, तीन नंबर्स एपी में दिए हुए हैं, उनका सम आपको दिया हुआ है, और आप अगर उसको जनरल जो हम एपी लेते हैं, एपी हम ए से स्टार्ट करते हैं, तो ये पहली टर्म होगी ए, फिर होगी ए प्लस डी, फिर आप उसके बाद आ गई ए प्लस टू डी। तो आप ऐसे ना लेकर, ऐसे ना लेकर आप ऐसे लेंगे तो आपको आसान पड़ेगा। गलत वो नहीं है, गलत ये नहीं है, दोनों में से कुछ गलत नहीं है, ठीक है। लेकिन हमें देखना है कि हमें तरीका क्या आसान पड़ेगा। है तो ये भी एपी, बस हम क्या कर रहे हैं, इसको एक पीछे से स्टार्ट कर रहे हैं, ए माइनस डी से स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पर पहली टर्म ए नहीं है, यहाँ पर पहली टर्म ए माइनस डी है। अगर आपको पहली टर्म निकालनी होगी तो ये जो टर्म आएगी ना, ये आपकी पहली टर्म बनेगी, ये नहीं बनेगी इसमें। अब इसको हम ऐसा कर क्यों रहे हैं, क्या कारण क्या है, हम ऐसे क्यों नहीं कर रहे? आप ऐसे करोगे आंसर ऐसे भी निकलेगा, ऐसे नहीं कि आंसर नहीं निकलेगा, लेकिन यहाँ से आपको कन्वी इसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर आपको थोड़ा कन्वीनियंट पड़ेगा, थोड़ा आसान पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये कह रहा है कि भाई सम आपको दे रखा होगा, सम आपको दे रखा होगा, तो अगर आप इन तीनों टर्म्स का सम करोगे तो देखो इस डी से डी कैंसिल हो गया, मान लो मैं सम कहता हूँ थर्टी एस का, तो डी से डी कैंसिल हो गया, A A A three A three A equals to thirty, यानी ए की वैल्यू आ गई सीधी टेन। तो ए और डी में से आपके पास एक वैल्यू आ चुकी है।
एक वैल्यू ए आज ए ए की जो वैल्यू है वो आपके पास आ चुकी है, तो आसान हुआ कि नहीं हुआ। अब यहाँ पर आपको ए की वैल्यू निकालने के लिए दूसरी इक्वेशन के ऊपर भी डिपेंड होना पड़ेगा। जब आप दूसरी इक्वेशन बनाओगे तब वहाँ से आपकी ए की वैल्यू निकलेगी। तो इस तरीके से अगर आप फॉलो करोगे तो आपको कन्वीनियंट पड़ेगा ये, बजाय उसके। गलत दोनों में से कोई भी नहीं है, दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ऐसे अगर आपको चार नंबर दे रखे हो, चार से पहले मैं पाँच की बात करता हूँ, चार को हम बाद में लेंगे, ये भी ऑड है और ये भी ऑड है, तो इन दोनों को हम एक ही तरीके से लेंगे। जब पाँच नंबर दे रखे होंगे तो एक नंबर इधर बढ़ाना है, एक नंबर उधर बढ़ाना है, यानी ए माइनस डी की जगह ए माइनस टू डी से स्टार्ट करना है। ये आपकी पहली टर्म है, ये दूसरी टर्म है, तीसरी, चौथी और पांचवी। लॉजिक यहाँ पर भी सेम है भाई, माइनस टू डी और माइनस डी इन दोनों से कैंसिल हो जाएंगे, आपके पास सीधा ए की वैल्यू आ जाएगी। तो लॉजिक दोनों का बिल्कुल सेम है, लॉजिक में कोई डिफरेंस नहीं है। उसके बाद कहता है कि भाई sum of the term, sorry उसके बाद पहले चार टर्म वाला रह गया। अगर आपको चार टर्म दे रखी हो तो क्या करना है, क्योंकि यहाँ पर इवन नंबर ऑफ टर्म्स हैं, चार टर्म्स हैं, चार टर्म्स में अगर हम ऐसे स्टार्ट करेंगे तो डी कटेगा नहीं, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, गैप यहाँ पर दो दो का ले लेंगे। तो हमारी जो सीरीज है, जो Sequence है हमारा स्टार्ट कहाँ से होगा, ए माइनस थ्री डी से स्टार्ट होगा, फिर दो हमने इसके अंदर ऐड करा, ए माइनस डी होगा, फिर दो ऐड करा ए प्लस डी, और फिर यहाँ पर करेंगे तो ए प्लस थ्री डी। अब देखो थ्री डी से थ्री डी कैंसिल हो जाएगा, डी से डी कैंसिल हो जाएगा, तो भैया डी का काम यहाँ पर भी तमाम हो जाएगा। तो इस तरह से अगर आप तीन, चार या पाँच टर्म दी होती है ऐसे स्टार्ट करोगे तो आपका क्वेश्चन काफ़ी हद तक आसान हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं। यह कहता है कि sum of the terms equidistant from the beginning and the end of A P is always the same and equal to the sum of the first and the last term. क्या कहना क्या चाह रहा है ये, ठीक है, ये भाषा क्या इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है, इसको बिल्कुल सिंपल शब्दों में बात करते हैं। ये कह रहा है कि अगर आपके पास कोई मान लो Sequence है, एक Sequence मैं ले लेता हूँ, एक वन ले लिया, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, ज़्यादा बड़ा नहीं लेते, इतना ही ले लेते हैं। तो ये कह रहा है कि भाई sum of the term equidistant from the beginning and the end of the AP, मतलब स्टार्टिंग से जो आप टर्म ले रहे हो उसी डिस्टेंस पर एंड से वो टर्म लो। मतलब ये कह रहा है कि अगर आप स्टार्टिंग से पहली टर्म ले रहे हो तो पीछे से भी पहली टर्म लो। तो जो इसका सम आएगा वन प्लस में सिक्स कितना आया, सेवन आ गया। Is always the same and equal to the sum of the first and the last term. ये हमेशा सेम रहेगा। अगर मैं यहां से दूसरी टर्म लूं और यहां से भी दूसरी टर्म लूं, टू प्लस फाइव कितना आएगा, सेवन आएगा। थ्री प्लस फोर कितना आएगा, सेवन आएगा। तो कहीं से भी निकालो, अगर आप जो टर्म स्टार्टिंग से ले रहे हो वही टर्म आप एंड से लोगे और उनका सम करोगे तो हमेशा सबका आंसर सेम आएगा। और आंसर क्या आएगा, आंसर हमेशा फर्स्ट और लास्ट के सम के बराबर आएगा। मान लो मैं कहता हूं कि मेरे को एक Sequence दे दिया गया वन से लेकर हंड्रेड तक, अब मेरे से पूछा गया कि भाई जो आगे से 23 टर्म है और पीछे से जो 23 टर्म है, आगे से 23 टर्म क्या बनेगी आपके पास, 23 बनेगी। पीछे से जो ट्वेंटी थर्ड टर्म बनेगी वो क्या बनेगी हमारे पास, सेवेंटी, सेवेंटी क्या बनेगी, 77 बनेगी, ठीक है, 77 नहीं 78 बनेगी। तो अगर आप उन दोनों का सम निकालोगे तो कितना आएगा, ठीक है, 23 और 78, इन दोनों का सम कितना आएगा। तो जो पहली टर्म है और लास्ट टर्म है, पहली टर्म क्या थी 1, लास्ट टर्म क्या है 100, उन दोनों का सम क्या है 101, तो इनका सम भी 101 आएगा, चेक कर लो, ठीक है। 8 और 3 11, 7 2 9 और 1 10, सम 101। आप कहीं भी कहीं से भी निकालो, आगे से 15 टर्म पीछे से 15 टर्म, उनका सम करोगे 101 आएगा, क्योंकि पहली और लास्ट टर्म का सम वही है, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाली प्रॉपर्टी हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं फिफ्थ की। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो इस पूरी, अ, पीडीएफ का। उसके बाद हम बात करते हैं फिफ्थ पॉइंट की। तो फिफ्थ पॉइंट में क्या कहता है कि कहता है कि the term of an AP are increased, decreased, multiplied और divided by the same non zero constant, they remain in the AP. अगर कोई एपी आपको दे रखी है, उस एपी की हर एक टर्म के अंदर का आपको एक सेम चीज़ आप ऐड करो, आप सब्ट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, एपी में रहेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक एपी हमारे पास आ गई 5, 10, 15, 20, चार टर्म ले लेते हैं। अब मैं अगर इनके अंदर 2 ऐड कर दूं, सबके अंदर 2 2 ऐड कर दूं, तो क्या होगा, 5 प्लस 2 7, 10 प्लस 2 12, 15 प्लस 2 17। अब ये जो Sequence आ रहा है, क्या ये एपी नहीं है? ये भी तो एपी है, यहाँ पर भी डिफरेंस 5 ही आ रहा है। ऐसे ही अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर दूं तो भी डिफरेंस वही आएगा। अगर मल्टीप्लाई कर दें तो क्या होगा, इसको मान लो 2 से मल्टीप्लाई कर दें, टू फाइव ज़ा टेन, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी। अब जो Sequence आ रहा है वो भी एपी है। देखो ट्वेंटी माइनस टेन टेन आएगा, थर्टी माइनस ट्वेंटी टेन आ रहा है, फोर्टी माइनस थर्टी टेन आ रहा है। तो यहाँ पर डी तो चेंज हो गया, लेकिन Sequence तो एपी में रहा ना भाई, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि आप किसी भी टर्म से मल्टीप्लाई कर रहे हो, किसी भी टर्म से आप प्लस कर रहे हो, या फिर आप डिवाइड कर रहे हो, या फिर आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो। तो उन सभी केसेस के अंदर जो एपी है वो हमेशा एपी ही रहेगी, आप उसको कुछ और में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो ये तो होगी हमारी फिफ्थ प्रॉपर्टी। अगर हम सिक्स प्रॉपर्टी की बात करें तो कहता है if the nth term of a sequence is a linear expression, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, सिक्स्थ और सेवन्थ बहुत से क्वेश्चंस में काम आने वाली है। तो ये क्या कह रहा है कि if the nth term of a sequence is a linear expression in n, that is a n equals to a n plus में बी। ये कह रहा है कि भाई एक लीनियर एक्सप्रेशन है आपके पास, ए एन को हम ऐसे लिख रहे हैं a into n plus b.
तो इस केस में कॉमन डिफरेंस होगा ये ए के बराबर होगा। ए मतलब जो भी एन का कोफिशिएंट होगा वो हमारा डी होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर मान लो एक टर्म लेता हूँ ए एन, मैं कहता हूँ ए एन है थ्री एन प्लस सिक्स। आप इसका डी बताओ। अब इसका डी आप निकालोगे तो इसका डी थ्री आएगा, चेक कर लो। अगर मैं यहाँ पर वन पुट करूँ तो थ्री प्लस सिक्स नाइन हो गया। अगर टू निकालें तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व हो गया। अब इन दोनों से आप और निकाल दो डी, तो डी निकालेंगे तो क्या आएगा ट्वेल्व माइनस नाइन, कितना आया थ्री। यहाँ पर क्या कह रहा हूँ, यहाँ भी तो ये कह रहा है कि भाई थ्री आ रहा है, तो आप बिना निकाले बता सकते हो अगर लीनियर एक्सप्रेशन है तो, और ए एन आपको दे रखा है तो जो भी एन का कोफिशिएंट होगा यहाँ पर वही आपका डी होगा। और यही इसी टाइप की प्रॉपर्टी आपकी सेवन्थ प्रॉपर्टी बनती है। इस सेवन्थ प्रॉपर्टी में क्या कहता है, उसके बाद हम नेक्स्ट सेवन्थ प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं। सेवन्थ प्रॉपर्टी में कहता है if the sum of the first n term of a sequence is a quadratic expression in n, अगर आपके पास जो एस एन है वो एक Sequence है क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की फॉर्म में और एस एन आपको ये दे दिया और ये ए पी के अंदर है, तो जो उसका कॉमन डिफरेंस होगा ना वो टू ए के बराबर होगा। तो ए पी के अंदर होना चाहिए एस एन, तो उसका कॉमन डिफरेंस टू ए के बराबर आएगा। टू ए का मतलब हो गया यहाँ पर जो भी यहाँ पर एन का एन स्क्वायर का यहाँ पर कोफिशिएंट होगा उसके डबल के बराबर आएगा, जो भी यहाँ पर कोफिशिएंट हो। जैसे मान लो एक Sequence हमारे पास है थ्री एन स्क्वायर प्लस में फाइव एन, ठीक है, ये हम एक Sequence ले लेते हैं। तो ये हमारे पास ए पी के अंदर एक Sequence है थ्री एन स्क्वायर प्लस में फाइव एन। अब यहाँ पर अगर मैं डी निकालना चाहूँ ना सीधा, तो डी क्या बनेगा, इसका एन स्क्वायर का कोफिशिएंट है थ्री, तो थ्री का डबल करेंगे यानी थ्री इंटू में टू सिक्स। अब इसको वेरीफाई कर लेते हैं कि ऐसा हो क्यों रहा है। तो देखिए एस वन अगर मैं निकालूँ यहाँ से, तो एस वन क्या आएगा यहाँ पर थ्री इंटू में वन का स्क्वायर प्लस में फाइव इंटू में वन, तो थ्री प्लस फाइव एट आ गया। एस टू निकालेंगे तो आएगा थ्री इंटू में टू का स्क्वायर प्लस फाइव इंटू में टू, तो टू का स्क्वायर करोगे फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व और टेन ट्वेंटी टू। तो अब अगर मैं यहाँ से ए वन की वैल्यू निकालूँ तो ए वन की वैल्यू क्या आएगी एट, क्योंकि जो ए वन होगा वो एस वन के बराबर ही होगा। और ए टू की जो वैल्यू निकालेंगे वो आ जाएगा ट्वेंटी टू माइनस एट, ये आ गया फोर्टीन। अब यहाँ से ए वन आपके पास है, ए टू आपके पास है, अगर मैं डी निकालूँ तो डी क्या आएगा फोर्टीन माइनस एट, यानी आंसर आया सिक्स। तो डी हमारा सिक्स आया। तो यही चीज़ आप डायरेक्टली भी बता सकते हो, अगर ये वाली प्रॉपर्टी हम फॉलो करेंगे तो हम डायरेक्टली डी की वैल्यू बता सकते हैं। सेम ऐसे ही जैसे हम सिक्स में अंदर अगर आपको बस कोई लीनियर एक्सप्रेशन है एपी के अंदर है तो आप उसका जो डी निकालोगे तो सीधा क्या करना है, जो एन का कोफिशिएंट होगा वो आपका डी हो गया। लेकिन अगर एस एन ए पी के अंदर दिया हुआ है तो जो भी आपके एन स्क्वायर का कोफिशिएंट होगा उसका डबल कर देना है।
तो ये सारा बेसिक कंसेप्ट था एपी से रिलेटेड। आई होप आप सबको ये समझ में आ गया होगा। ये सब चीज़ें नेक्स्ट वीडियो आने से पहले एक बार आप अच्छी तरह से याद कर लें, फार्मूलाज लर्न कर लें। और मैं कहूँगा कि जो आपके टेंथ लेवल के क्वेश्चंस हैं ना, इस एक्सरसाइज के अंदर 6.2 की अगर हम बात करें, बहुत से क्वेश्चन ऐसे हैं जो टेंथ लेवल के क्वेश्चन हैं, आप ऑलरेडी टेंथ में पढ़ चुके हो, तो आप ट्राई करना उसको पहले नेक्स्ट वीडियो आने से पहले उन क्वेश्चंस को करने की ट्राई करना। और अगर वो क्वेश्चन निकल जाते हैं आपकी अच्छी बात है, नहीं निकलते हैं तो कोई बात नहीं, हम वीडियो में डिस्कस तो करेंगे, फिर आप वहाँ से समझ सकते हैं और उसको चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.